अचार का नाम सुनते ही हमारे मुंह में पानी आ जाता है ना। तो आज हम ले आए सिर्फ पंद्रह मिनट में बनने वाले अचार रेसिपी। हमने इसे अदरक और लहसुन से बनाकर तैयार किया है। कम ऑयल में और कम मसाले में ये बन के तैयार हो जाएगा और सुखाने का भी झंझट नहीं है। तो चलिए बना लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे हमने आम ले लिया है। आप कोई भी आम ले लें, तोतापुरी, जो भी आपके पास आम अवेलेबल हो वो कच्चा आम ले लें। उसको अच्छे से वॉश कर लें, पहले से ही वॉश करके रख दें अच्छे से, पानी बिल्कुल भी ना हो। अगर पानी हो तो उसे टॉवल से पोंछ लें। फिर उसके बाद हमें इसके ऊपर का डंठल निकाल देना है इस तरह से। फिर इसे हम कट करेंगे। तो आप कोई भी शेप में कट कर लें, जैसे कि आप स्क्वायर शेप में भी कट कर सकते हैं या फिर ऐसे लंबे लंबे काट लें। और ध्यान रखें हमें क्रश नहीं करना है, घिसना नहीं है कद्दूकस में। तो लीजिए हमने सारा इस तरह से लंबे लंबे स्लाइस में काट लिया है। थोड़ा यूनिक है, ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको लॉन्ग टाइम चलाना है तो आपको क्या करना है, इसमें हल्दी और नमक डाल करके एक दिन के लिए धूप में रख देना है, सुखा लेना है। तो इससे क्या होगा, आप छः महीने तक स्टोर करके इस तरह से अचार बना करके रख सकते हैं। अब चलते हैं इसका मसाला तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पे लेंगे पैन या कढ़ाई। यहाँ पे हमने डाला है दो बड़े चम्मच jeera. फिर यहाँ पे डाल दिए हैं दो ही बड़े चम्मच हमने Kali sarson लिया है। फिर यहाँ पे एक चम्मच बड़ा चम्मच हमने saunf लिया है। फिर उसके बाद हम यहाँ पे डाल देंगे दो बड़े चम्मच साबुत धनिया। फिर उसके बाद हमने थोड़ा सा ले लिया है मेथी और थोड़े से kali mirch. अच्छे से मसालों को भूनना है। मसाला हमें इतना भूनना है कि बस इसमें अच्छी सी खुशबू आने लगे, बिल्कुल हमें कलर वगैरह नहीं चेंज करना है। अब हम यहाँ पे डाल देंगे तीखे के लिए लाल मिर्च, सूखा Lal mirch हमने चार ऐड कर दिया है और भून लेंगे। तो मसाला हमारा तैयार हो गया है। अब इसे हम रख देते हैं ठंडा होने के लिए। अब यहाँ पे हम लेंगे दो कप सरसों का तेल। आप अगर सरसों का तेल आपको अगर नहीं पसंद है तो आप स्किप भी कर सकते हैं। जो आपके पास तेल हो और जो आपको पसंद है वो ले सकते हैं, लेकिन सरसों का तेल बहुत ही ज़रूरी होता है और बहुत ही फ़ायदा करता है। तो तेल को हमें तब तक पकाना है जब तक इसमें अच्छे से धुआं ना आ जाए। और यह वो यहाँ पे मसाला हो गया है ठंडा हमारा। अब एक मिक्सी के जार में हमें मसाले को पीस लेना है। तो हमें मसाला फाइन नहीं पीसना है, बस हल्का सा दरदरा रखना है। अचार में मसाला दरदरा ही अच्छा लगता है। अब इसे हम कवर करके पीस लेंगे। तो मसाला हमारा पीस करके तैयार हो गया है। अब लेंगे एक बड़ा सा तब परात, उसमें डालेंगे हम adrak lahsun का पेस्ट। आपको ऐसे हमने क्रश करके ले लिया है। क्वांटिटी आप ज़्यादा भी कर सकते हैं। यहाँ पे हमने एक कप लिया है। फिर यहाँ पे हम डाल देंगे उसमें तीन बड़े चम्मच हल्दी। आप एक बार ये रेसिपी ज़रूर बनाएं।
यहाँ पे हमने ले लिया है तीन बड़े चम्मच Lal mirch powder. इससे कलर बहुत अच्छा आता है। test के according namak डालेंगे, नमक आप हिसाब से डालिए। एक चम्मच हमने कलौंजी ले लिया है, वो डाल देंगे। इससे फ्लेवर टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और यहाँ पे हम डाल देंगे एक चम्मच ही अजवाइन। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। है ना, बहुत ज़बरदस्त रेसिपी, तो ज़रूर बनाएं इस तरह से। फिर यहाँ पे गरम गरम हमें तेल ऐड कर देना है। तो जैसे तड़का लगाते हैं बस वैसे ही तेल डाल के हमें अच्छे से मिला लेंगे इसको। तो देखिए कितना बढ़िया इसका कलर है। तो इस तरह से मिला लेंगे। अगर आपको लगता है तेल कम है तो और डाल देंगे। तो लहसुन अदरक हमें बढ़िया से मिला लेंगे और इसे कवर करके हमें पंद्रह से बीस मिनट तक छोड़ देना है ताकि गरम तेल में लहसुन और, और अदरक अच्छे से पक जाए। तो पंद्रह से बीस मिनट हो गए हैं, अब इसे हम चेक कर लेंगे। ये ऐसे प्रोसेस करने से क्या होता है, लहसुन और अदरक में कच्चापन नहीं रहता। तो तेल हम गरम ही गरम डालेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर यहाँ पे हमने जो कटा हुआ आम था वो ऐड कर देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आपको लॉन्ग टाइम चलाना है तो आम को एक दिन सुखा लें हल्दी और नमक डाल करके, जैसे मैंने पहले ही बताया। हमने बढ़िया से मिक्स कर लिया है। इसका टेक्सचर देखिए, बहुत ही जल्दी ये रेसिपी बन के तैयार हो जाती है। अब यहाँ पे हमने जो मसाला रेडी किया था वो डाल देंगे। अगर आपको मीठा पसंद है तो आप इस पर थोड़ा सा गुड़ ऐड कर दें। अब इसे हम मिक्स कर लेंगे सारे मसाले को। अगर तेल आपको कम लग रहा है तो ऊपर से और डाल लें। अब इसे हम कवर करके तीन घंटे के लिए इस तरह छोड़ देंगे। तीन घंटे के बाद पूरा ये सेट हो जाएगा, आप देख सकते हैं। अब आप इसे वापस से मिला लें इस तरह से। अगर ये आम का अचार आपको एक महीने तक चलाना है तो आप इसे फ्रिज में स्टोर करके रख दें, नहीं तो आप ये एक हफ्ते में आराम से चलता है एक हफ्ते तक। तो आपको क्या करना है, बस एक कोई जार लें, उसमें भर करके आप अपने डाइनिंग टेबल में रखें। जब भी आप खाना खाएं एक चम्मच ज़रूर खाएं। बहुत ही tasty और शानदार बन के तैयार है। और एक बार ज़रूर बनाएं। कहते हैं ज्ञान बांटने से ही बढ़ता है। तो जो अगर वीडियो पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। मिलते हैं ऐसी एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। हर हर महादेव।